हेलो एवरीवन, CTET Primary के पेपर में पिछले तीन सालों में हिंदी सेक्शन से जितने भी क्वेश्चन आए हैं मैंने वो सारे एक ही वीडियो में डाल दिए हैं। सिर्फ अगर हिंदी का वीडियो देखना है तो ये देख लो, पूरा पेपर अगर देखना है तो मैंने वो भी सॉल्व कराए हैं, नीचे मिल जाएंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक सब्सक्राइब कमेंट करना भी मत भूलें। आइए शुरू करते हैं। स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर एक कविता दी हुई है 91 से 96 तक। उस कविता को पढ़ के हमें क्वेश्चन मार्क करने हैं। जल्दी से कविता पढ़ते हैं। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, है अनिश्चित किस जगह पर सरित गिर गह मिलेंगे, है अनिश्चित किस जगह पर बाग वन सुंदर मिलेंगे, किस जगह यात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिश्चित है, अनिश्चित कब सुमन कब कंटकों के शर मिलेंगे, कौन सहसा छू जाएंगे मिलेंगे कौन सहसा, आ पड़े कुछ भी रुकेगा तू न ऐसी आन कर ले, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। ठीक है, पढ़ ली। क्वेश्चन पढ़ते हैं। 91 है, कविता की पंक्तियों में यात्रा की किस विशेषता की ओर संकेत किया गया है, बताइए। 91 के लिए है कठिनाइयों के बारे में बात कर रहे हैं वो, ठीक है, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले। 92 क्वेश्चन देखते हैं, कविता में आए सुमन और कंटक किस भाव के प्रतीक हैं। 92 के लिए क्या है आंसर? आंसर है सुख और दुख के। कविता की पंक्तियों में कवि व्यक्ति को किस बात की प्रेरणा दे रहा है? 93 के लिए आंसर क्या मार्क होगा कि हर स्थिति में आगे बढ़ना है, ठीक है। इस जीवन यात्रा में 94 के लिए आंसर क्या होगा? आराम से लिखा है कि कुछ भी निश्चित नहीं है, डायरेक्ट ही लिखा था, अभी हम पढ़कर गए हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से सरित का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? तो हैं जो तीन हैं और एक नहीं है, तो तटनी, जयमाला, नद तीनों हैं, प्रवाह नहीं है। अनिश्चित शब्द में कौन सा प्रत्यय आ सकता है? 96 के लिए आंसर क्या है? अनिश्चित शब्द में ता प्रत्यय आ सकता है, ठीक है, ठीक है। आप क्या करना है, संतानवे से 105 तक फिर से एक पैरा को पढ़ना है और पैसेज को इसके बिहाफ पर आंसर पढ़ने हैं। चलो जल्दी से पढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय पर्वों और सांस्कृतिक समारोह के दौरान गीत गाए जाएं, कविता सुनी और सुनाए जाएं। इसे लेकर माता पिताओं, स्कूल और समाज में व्यापक सहमति है। लेकिन गीत कविताएं बच्चों के जीवन में रच बस जाएं, वे उनका भरपूर आनंद लेने लगें, खुद तुकबंदियाँ करने लगें, रचने लगे हैं, माता पिता को मंजूर नहीं। माता को लगता है ऐसा करते हुए वे उस राह से भटक जाएंगे जिस राह पर वे उन्हें चलाना चाहते हैं, जिस राह से वे उन्हें अपनी सोची हुई मंजिल तक पहुंचाना चाहते हैं। उनकी शिक्षा में निहित है कि बच्चे वैसा कुछ भी नहीं करें जो वे करना चाहते हैं, बल्कि वे वैसा करें जैसा माता पिता चाहते हैं। उनके भीतर बच्चे के स्वतंत्रतापूर्वक सीखने की प्रक्रिया के प्रति सतत संदेह और गहरा डर बना रहता है।
यही हाल स्कूल का भी है। गीत कविता स्कूल और कक्षाओं की रोज़मर्रा की गतिविधि का हिस्सा बन जाए, यह स्कूल को मंजूर नहीं। स्कूल को लगता है इस सब के लिए समय कहाँ है, यह पाठ्य पुस्तक से बाहर की गतिविधि है। शिक्षक और शिक्षा अधिकारी चाहते हैं कि शिक्षक पहले परीक्षा परिणाम बेहतर लाने के लिए काम करें। दूसरी ओर हमारी संस्कृति और समाज में गीत कविता की जो जगहें थी वे जगहें लगातार सीमित हुई हैं। गीत गाने सुनने सुनाने के अवसर हुआ करते थे, वे अवसर ही गीत कविताओं को गुनगुनाते रह सकने के लिए याद करने को प्रेरित करते थे, सहजने और रचने के लिए प्रेरित करते थे, उनमें कुछ जोड़ने के लिए प्रेरित करते थे। सबके लिए अतिरिक्त प्रयासों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वह जीवन शैली का स्वाभाविक हिस्सा था। बच्चों के लिए पढ़ाई से अधिक खेलने कूदने के लिए समय और जगहें थी। खेलने कूदने की मस्ती के दौरान ही उनके बीच से स्वतः नए खेलों, तुकबंदियों, खेल गीतों और बाल गीतों का सृजन भी हो जाया करता था। उनकी ये रचनाएं चलन में आ जाया करती थीं, जवान पर चढ़ जाती थी और सालों साल उनकी टोलियों के बीच बनी रहती थी। समय के साथ उनमें कुछ कमी पाए जाने पर संशोधित होती रहती थी। ठीक है, पढ़ लिया हमने इसे। अब ठीक है, क्वेश्चन देखना है तो 97 क्वेश्चन है, गीत कविता बच्चों के जीवन में रच बस जाए यह माता पिता को पसंद नहीं है क्योंकि इससे बच्चे 97 के लिए क्या है आंसर, माता पिता द्वारा तय लक्ष्य को प्राप्त ना कर सकेंगे। गीत कविता स्कूलों को भी पसंद नहीं है क्योंकि उन्हें लगता है, क्या लगता है कि स्कूली पढ़ाई लिखाई से इसका कोई संबंध नहीं है। गीत कविता के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? निन्यानवे में से आंसर क्या है, समाज में इनकी व्यापक सहमति नहीं है, ये सही नहीं है। ठीक है, मतलब क्या है, ये स्टेटमेंट गलत है, नहीं पर प्लीज सब बहुत अच्छे से ध्यान देंगे। शिक्षा व्यवस्था गीत कविता को किस दृष्टि से देखती है? शिक्षा व्यवस्था बताइए, बाधक के रूप में देखती है। अनुच्छेद के आधार पर गीत कविता के बारे में कौन सा कथन है जो सही नहीं है? मतलब तीन सही अनुच्छेद के आधार पर तो सही है, नॉर्मली सही है नहीं है, लेकिन अनुच्छेद के आधार पर तीन सही और एक गलत है, तो अनुच्छेद में ऐसी बात कहीं नहीं लिखी कि इनसे बच्चे अपनी राह भटक जाएंगे, तो ये गलत है। बच्चों के लिए लक्ष्य कौन निर्धारित करता है? तो सबको मतलब पैसेज में पढ़ा है कि माता पिता करते हैं, सबको ऐसा ज़रूरी हो पता। कविताएं सुनी सुनाई जाए में कौन सी क्रिया है? 103 के लिए सकर्मक क्रिया है। सांस्कृतिक में प्रत्यय कौन सा है? 104 के लिए राइट आंसर है एक, सांस्कृतिक। मंजूर का समानार्थी शब्द क्या है? 105 के लिए मंजूर का समानार्थी शब्द है स्वीकार। 106 क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा सिखाने के लिए सबसे अधिक ज़रूरी है? 106 के लिए ज़रूरी है कक्षा में प्रिंट समृद्ध परिवेश। ठीक है, बच्चे बोलचाल की भाषा का अनुभव लेकर विद्यालय आते हैं, इसका निहितार्थ है कि कि बच्चों के भाषाई अनुभवों का उचित प्रयोग किया जाए। भाषा सीखने सिखाने में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? 108 के लिए क्या है आंसर? सामाजिक अंतःक्रिया है। एक सेकेंड, सामाजिक अंतःक्रिया है जिसका सबसे ज़्यादा महत्व है भाषा सीखने और सिखाने में। ठीक है, 109 पढ़ते हैं। हिंदी भाषा शिक्षक का यह प्रयास होना चाहिए कि वे, क्या होगा 109 के लिए आंसर? कि वे बच्चों की भाषा संबंधी सहज रचना शक्ति को बढ़ने के अवसर दें। कक्षा पाँच के बच्चों के भाषा आकलन के संदर्भ में आप किस सवाल को सबसे कमजोर मानते हैं? 110 के लिए आंसर क्या होगा? आंसर है ईदगाह कहानी में हामिद ने मेले से क्या खरीदा, इसका वन वर्ड में आंसर दे देगा बच्चा। चमीटा चिमटा खरीदा था। भाषा का अति महत्वपूर्ण प्रकार है 111 के लिए संप्रेषण। ठीक है, 112 देखते हैं। सुनने और लिखने की कुशलता का आकलन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? 112 के लिए राइट आंसर है सुनी गई कहानी को अपने शब्दों में लिखना। सार्थक पढ़ते समय कभी-कभी वाक्यों शब्दों की पुनरावृत्ति करता है, यह भाषाई व्यवहार दर्शाता है कि 113 के लिए कि वह समझ के साथ पढ़ने की कोशिश कर रहा है। हिंदी भाषा में आकलन का उद्देश्य नहीं है। एक चौदह के लिए राइट आंसर है भाषा, बच्चों की भाषागत त्रुटियों की ही पहचान करना। ठीक है, आपके विचार से प्राथमिक स्तर पर उत्कृष्ट लेखन कार्य का उदाहरण है। 115 क्या होगा राइट आंसर? आंसर है किसी आंखों देखी घटना का लिखित वर्णन करना। भाषा देखने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो तीन कथन हैं जो गलत हैं, सही कौन सा है? बाकी के आप ऑप्शन पढ़ना, बाकी सही है कि बच्चों में भाषा अर्जित करने की जन्मजात क्षमता होती है, बात सही है। डिस्ग्राफिया से प्रभावित बच्चों को मुख्य रूप से किस चीज़ में कठिनाई होती है? तो डिस्ग्राफिया सबको पता होगा कि लिखने की प्रॉब्लम होती है। प्राथमिक स्तर की हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं? तो वो है विविध हिंदी भाषा को विविध रूप देने वाली रचनाएं। जो ऑप्शन मैं नहीं पढ़ती, आप पढ़ लिया करिए, फालतू का वीडियो लंबा होगा, आप देखने का भी मन नहीं करेंगे। बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषाएं 119 के लिए क्या है? संसाधन के रूप में कार्य कर सकती हैं।
भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में अंतर का मुख्य आधार है 120 के लिए कि भाषा का उपलब्ध परिज्ञा है। नीचे देखते हैं, निर्देश दिए हैं कि इक्यानवे से निन्यानवे तक जितने भी क्वेश्चन सॉल्व होंगे इस पैरा के बिहाफ पर सॉल्व होंगे। पैरा पढ़ते हैं जल्दी से। मानव के मर्म स्थल में परोपकार और त्याग जैसे सद्गुणों की जागृति तभी हो पाती है जब वह अपने तुच्छ भौतिक जीवन को नगण्य समझकर उसमें उत्साह उमंग के साथ दूसरों की सेवा, शुश्रूषा तथा सत्कार करता है। यह कठोर सत्य है कि हम भौतिक रूप से संसार में सीमित अवधि तक ही रहेंगे। हमारी मृत्यु के बाद हमारे निकट संबंधी, मित्र, बंधु बांधव जीवन भर हमारे लिए शोकाकुल प्रेमाकुल भी नहीं रहेंगे। दुख मिश्रित इस निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए तब हमारे अंतर्मन में एक विचार उठता है, क्यों न हम अपने सत्कर्मों और सद्गुणों का प्रकाश फैलाकर सदा सदा के लिए अमर हो जाएं। सेवक प्रवृत्ति अपनाकर हम ऐसा अवश्य कर सकते हैं। अपने निस्वार्थ व्यक्तित्व और परहित कर्मों के बल पर हमेशा के लिए मानवीय जीवन हेतु उत्प्रेरणा बन सकते हैं। अनुपम मनुष्य जीवन को सद्गति प्रदान करने के लिए यह विचार नया नहीं है। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर्मन में सदा उठते रहे हैं तथा इन्हें अपनाकर वे दुनिया में अमर भी हो गए हैं। इस धरा पर स्थायी रूप से नहीं रहने पर भी ऐसे परहितकारी कालांतर तक पूजे जाते रहेंगे। अमूल्य मनुष्य जीवन की सर्वश्रेष्ठ शिक्षा यही है। यही सीखकर मनुष्य का जीवन आनंदमय और समृद्धशाली हो सकता है। यदि इस प्रकार मानव जीवन उन्नत होता है तो यह संपूर्ण संसार स्वर्गिक विस्तार ग्रहण कर लेगा। किसी भी मानव को आध्यात्मिक का जो अंतिम ज्ञान मिलेगा वह भी यही शिक्षा देगा कि धर्म कर्म का उद्देश्य सत्कर्मों और सद्गुणों की ज्योति फैलाना ही है। क्वेश्चन कह रहा है हमारे जीवन, हमारा जीवन सदा प्रेरणा बन सकता है यदि हम क्या है निस्वार्थ भाव से परोपकार करें। टू है इसका राइट आंसर। धर्म के आचरण का उद्देश्य क्या है? सबसे लास्ट लाइन जो इस पैरा में है, धर्म उद्देश्य सत्कर्मों और सद्गुणों की ज्योति फैलाना है, मतलब अच्छे कर्मों और गुणों का प्रकाश फैलाना, ठीक है। ऐसे विचार सज्जन मनुष्यों के अंतर्मन में सदा उठते रहे में अशुद्धि किस पार्ट में है? तो अशुद्धि खा पार्ट में है। शेष शब्दों से भिन्न शब्द पहचानिए 94 के लिए आंसर है सद्गुण, सद्गति, सत्कर्म, आंसर है सत्यवादी। निस्वार्थ शब्द उपयुक्त विपरीतार्थक क्या, विपरीतार्थक क्या होगा? निस्वार्थ का विपरीत क्या होता है? परोपकारी नहीं, निस्वार्थ जो कोई स्वार्थ नहीं करता तो स्वार्थी सीधा लिखा है। पाठ्यांश में प्रयुक्त आध्यात्मिकता शब्द किन उत्सर्ग प्रत्ययों से बना है? 96 के लिए आंसर है आध्यात्मिकता का अधि, इक और ता। 97 ऐसे परोपकारी लोग सदा पूजे जाते रहेंगे जो सेवक वृत्ति अपनाकर परहित करते रहे।
स, कठोर सत्य किसे कहा गया है? 98 के लिए आंसर है भौतिक शरीर की नश्वरता को। निर्मल भावनाओं पर विजय पाने के लिए क्या किए जाने की आवश्यकता बताई गई है? 99 के लिए आंसर है अच्छे कर्मों से नाम अमर कर लेना। ठीक है, अब ये फिर से निर्देश है कि 100 से 105 तक जितने भी क्वेश्चन हैं पैरा के बिहाफ पर सॉल्व होंगे, इस पैसेज के बिहाफ पर। ठीक है, इसे पढ़िए। विविध प्रांत हैं अपनी अपनी भाषा के अभिमानी हम, पर इन सबसे पहले दुनिया वालों हिंदुस्तानी हम। रहन सहन में खान पान में भिन्न भले ही हों कितने, इस मिट्टी को देते आए मिलजुल कर कुर्बानी हम। सदियों से कुचले लाखों तूफान हमने पदतल में, आज झुके कुछ टकराकर तो कल लगते फिर जागे से। अंडमान से कश्मीर भले ही दूर दिखाई दे कितना, हर प्रांत जुड़ा है अपना अगणित कोमल धागों से। जिस ओर बढ़ाए पग हमने हो गई उधर भू नव मंगल, आजाद वतन के वाशिंदे हर चरण हमारा है बादल। ठीक है, पढ़ लिया। समास की दृष्टि से शेष से भिन्न पद क्या है? पढ़ो। अपनी अपनी रहन सहन, खान पान, मिलना जुलना, भाई सिंपल सा दिख रहा है, हंड्रेड का फर्स्ट आंसर है। सदियों से कुचले लाखों तूफान हमने पदतल से, कथन में तूफान भाव क्या है? 101 के लिए आंसर है कठिनाइयाँ। अंडमान से कश्मीर भारत में क्या है? 102 के लिए आंसर दूरस्थ राज है, मतलब सबसे ज़्यादा डिस्टेंस उनके बीच में, तभी ऐसा लिख रखा है। हम भारतीय जिधर भी अपने कदम बढ़ाते हैं वहाँ क्या हो जाता है? 103 के लिए राइट आंसर है शुभ कार्य होते हैं। आप पढ़ लेना, इसमें सारा कुछ समझ जाएंगे। पैर शब्द का समानार्थी नहीं है, तीन है और एक नहीं है, 104 के लिए नव। बाकी पग, पद, चरण सब हैं। कविता के अनुसार विविधताओं के बीच हम एक हैं क्योंकि सबसे पहले हम कौन हैं? इतना तो इजी है, ये तो सबको पता होगा, भारतीय हैं। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर के लिए सबसे उचित विकल्प का चयन कीजिए, करिए। बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखते हैं, यह विचार किसका है? 106 के लिए है वाइगोत्स्की का। प्राथमिक स्तर के बच्चों के प्राथमिक स्तर के बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो बाल साहित्य है। बाकी देखो समाचार पत्र वो नहीं पढ़ता बच्चा, पत्रिका, पाठ्यपुस्तक। भाषा सीखने और भाषा अर्जित करने में मुख्य अंतर का आधार है। 108 के लिए आंसर है भाषा का परिवेश, यही है जो मेन डिफरेंस है।
प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा के आकलन में आप सर्वाधिक महत्व किसे देंगे? बताओ। लिखित परीक्षा, जांच सूची, प्रश्नावली। आंसर है पोर्टफोलियो। पढ़ने की प्रक्रिया में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? अक्षर ज्ञान, अर्थ, गति, प्रवाह। 110 के लिए क्या है? आंसर है अर्थ। बच्चों को लिखना सिखाने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है क्या है? 111 के लिए आंसर है विचारों की अभिव्यक्ति। सुंदर लेखन, वर्तनी की शुद्धता, काव्यात्मक भाषा सब ज़रूरी है, लेकिन जो सबसे ज़रूरी है वो है विचारों की अभिव्यक्ति। प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए पाठ्य पुस्तक के निर्माण में आप सर्वाधिक महत्वपूर्ण किसे मानते हैं? 112 के लिए भाषा की विभिन्न रंगतें। बहुभाषिक कक्षा में मातृभाषा प्रयोग को 113 के लिए राइट आंसर होना चाहिए, स्वीकार किया जाना चाहिए। भाषा सीखने सिखाने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? 114 के लिए है भाषा का समृद्ध परिवेश। आप पढ़ लेना, समझ जाएंगे। देखिए मैं जल्दी जल्दी आंसर इसलिए बताए दे रही हूँ कि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो ना हो और इसमें कुछ समझाने जैसा है भी नहीं। भाषा कौशल के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं वाली चीज़ को हमेशा ध्यान देना। 115 के लिए आंसर क्या होगा? भाषा कौशल एक क्रम में ही अर्जित किए जाते हैं, ये चीज़ सही नहीं है। बच्चों के भाषा प्रयोग में होने वाली त्रुटियों के संबंध में कौन सा कथन उचित नहीं है? 116 के लिए त्रुटि का अर्थ है भाषा अज्ञानता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बोलते वक्त मैं ही हकला जाती हूँ भाई, कभी उल्टा कुछ पढ़ देती हूँ। इसका अर्थ अज्ञानता से मत लगाना आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों में के भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक उपयोगी है? 17 के लिए जो सबसे उपयोगी है आप पढ़ना, मुख्य पात्र का नाम देखो, हामिद ने क्या खरीदा, ये सब वन लाइनर है, ठीक है, वन वर्ड है, लाइनर भी छोड़ो, वन वर्ड आंसर है इनके। ये है ईदगाह कहानी को अपनी भाषा में सुनाई, ये जो है सबसे ज़रूरी है। बच्चों में भाषा सीखने की क्षमता 118 के लिए क्या है? जन्मजात होती है। बच्चों के भाषा सीखने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? 119 के लिए आंसर क्या है? बातचीत अगर बच्चे करेंगे तो सब बच्चों में तो सबसे पहले इसी से सीख सकते हैं। और क्या, प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने सिखाने का अर्थ क्या है? 120 के लिए भाषा का प्रभावशाली प्रयोग। आप सब लोग पॉज कर करके ऑप्शन पढ़ लेना।